नमस्कार मैं हूँ ससी आये जर्णकां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं भारतिये रेलेवे ने कुरोना काल में सवी स्वास्त प्रोटोकाल को ध्यान में रखते हुए चलाजेरी ट्रेनों की संख्या में अगले मासे और बड़ोतरी करने की योजना पर काम कर रहा है जनकारी के उनसा तेवहार के दरान अक्टूबर और नौमबर की संभावित यात्री संख्या को देखते हुए बेस्तम रूटों पर लगबग असी और नई ट्रेनर चलाई जा सकती है आपको बता दे कि इन दो महिना में दसारा दिपावली नौरात्री दूज छट और जैसी तेवार पर रहे हैं इन में अपने घर आने जाने वाले लोगों को कोई दिकत ना हो इसे देखते हुए रेलवे ने फैसला किया है पसुओ का होगा टिका करान सीएम ने किया टिका करन अभियान का सुभाराम मुखवंत्री एमन सुरेण ने पसुओ में होने वाली खुरहा चपका जैसी बीमारियों की रुखथाम एवं उन्मुलन को लेक कर गुरु आर को राष्टिये पसु रोग नियंतरन कारिकरम के तहट टिका करन अभियान का सुभारम किया है इस मौके पर उन्होंने पस टिका करमियों को टेब वा आइस बॉक्स समेत अन्य समागरी दी है बता दे कि पसुओ को रोग मुक्त बनाने के लिए साल में दो बार टिका करन अभियान चलाया जाएगा जार्खन राज महिला आयो की पुर्व अद्यक्ष को मिला सुरोजनी नैडू अंतराश्टिय समान जार्खन राज महिला आयो की पुर्व अद्यक्ष डाक्टर हेमलता एस मोहन को भारत कोकिला डाक्टर सुरोजनी नैडू अंतराश्टिय समान 2020 से समानित किया गया बता देखी नुएडा के फिल्म सीटी स्थीत एसियन अकेडमी ओफ आर्ट्स के छटे गलोबल लिटरेसी फेस्टीवल के अशर पर संस्था के निदेशक डाक्टर संदीप मारवाह एवं ICMI के जर्नल सेक्रेटी असोक त्यागी के ओर से ओनलाइन कारिकरम में समान दिया गया इस समान समारों में सामिलित होने के लिए देश विदेश से कई मेमानों ने ओनलाइन योगदान दिया था जर्खन में 1349 नए संक्रमितों की पुष्टी हुई जो बोकारों से 48, 14, 43, देवघर 36, धनबाद 85, दूमका 17, जमसेदपूर से 123, गड़वा 112, गिरिडी 17, हजारी वाग 78, खुटी 5, कोडार्मा 36, राची 362, साहेव गंज 41, सराय केला 56, पच्चमी सिम्हूम से 89 जर्खन में कूल संक्रमितों की संख्या, चैतर 1,438 है, जब की 62,945 लोग स्वास्थ हुए और 692 की मृत्वी भारत में केस 85, 9 tot 1413 है, जब की illumin Swast भी हुए है जार्खन में गुरुवार को चार किमाध हुई है जो पूर्वी सिमुम से तीन और रामगर से एक किमाध हुई है गुरुवार को राजे में 1386 मरीज स्वस्थ भी हुए है एक्टिव केस इस परकार है राची 3624, पूर्वी सिमुम 2537, धनबाद 949, हाजारी बैक 161, पचमी सिमु 249, बोकार्ल 416, सराइकला 401, चात्रा 314, देवगर 182, दुमका 239, गडवा 200, गिरिडी 228, गोटा 249, गुमला 336, जामतरा नठानवे, खोटी 249, कोडारमा 381, लातेहर 249, लुर्दागा 233, पाक 191, रामगर 301, साहेब 111, सिम्डेगा 213, मरीज राजे में एक्टिवाएं, साइबर ठगों पर नकेल कसेंगे जारखन के युवा, साइबर ठगी के मामले में जारखन पूरे देश में कुख्यात है, खासकर राजी के जामतरा जिला को लेकर हमेशा बदनामी होती रही है, बतादे कि अब जारखन के युवा ही इन साइबर ठगों पर नकेल कसेंगे, इसके लिए युवाओ को पर सिक्षन दिया जा रहा है, इंटरनेट पर बढ़ती निर्भरता के बिच डाटा की सुरक्षा को लेकर खत्रा बढ़ गया है, इसी वज़ असल लगतार हैकिंग, ड केंद्रे ने राजियों पर ठोपने का काम किया, शिक्षा मंत्री, केंद्रे की गाइडलाइन के अनुसार, जिन राजियों में इसकूल खोल रहे है, वहाँ की स्थिति का अध्यान करने के बाद ही जारखन में इसकूल खोलेंगे, शिक्षा मंत्री जगनात महतों ने कहा कि स्कूल खोलने वाले दूसरे राजयों की ठिती और कुरोना संक्रमन से बचाव के लिए वहां किये जा रहे उपायों का अध्यान करने के बाद ही राजये में स्कूल खोलने का निनने लिया जाएगा सराब कारुबारियों को दिसंबर तक टेक्स में रहात राजये के सराब कारुबारियों को दिसंबर तक रहात देने की तियारी है अपनी समस्या को लेकर सराब कारुबारियों ने उतपात एवं मगद निसेद मंत्री जगनाथ महतों से मुलकात कर बात रखी थी बतादे कि मंत्री ने अस्वासन दिया है कि दिसंबर महिने तक उत्पात कर को 9 फिजदी से घटा कर 7.2-3 फिजदी कर दिया जाएगा ओनलाइन ट्रेनिंग में रूची नहीं दिखा रहे जारखन के सिक्षक राजे के सरकारी स्कूलों के सिक्षक ओनलाइन ट्रेनिंग के लिए रूची नहीं दिखा रहे हैं बतादे कि राजे में 1,20,60 सिक्षकों में से मात्र 22,60 नहीं अब तक रिश्टेशन कराया है इसकी वज़ा से गुरुआर से सुरू होने वाले ओनलाइन पर सिक्षन कारिकरम दोबारा अस्थागित कर दिया गया है बतादे कि इसे पहले भी सिक्षकों के कॉम राइस्टेशन करने पर 24 सितमबर से सुरू करने वाले तारिक तयक की गई थी मन्रेगा कर्मियों को हर्ताल अधिक का मांदे नहीं मिलेगा बतादे कि सताई जुलाई से 10 सितमबर तक मन्रेगा कर्मी हर्ताल पर थे जार्खन का एकमात्र दुमका का गाउं जहां सिक्षकों ने घर घर दिवार पर बलेकबोट बनवा कर सिक्षा को करोना काल का असर से रुका है बता दे कि दुमका जिला के जर्मुंडी बलोग इस्थित डुमर थर गाउं के या अभियान चलाया गया संग लोग सेवा आयोग द्वारा चार अक्टूबर को आयोजित होने वाली सिविल सेवा परिक्षा 2020 को लेकर राची में तैयारी चल रही है लोगदगा जिला में भरिष्टाचार के खिलाप अंदोलन करेगी आजशू पाटी लगातार भारी भारी से गोड़ा के जहमरिया चेक डेम का तटबन तूटने से गाउं के खेतों में पहुचा है पानी धनबाद से पटना एवंवरनारस के लिए जल्द चलेगी अगारा जोई ट्रेने जिसमें राची एक्सपरेस वरानसी एक्सपरेस पलामू एक्सपरेस जैसी ट्रेने सामिली थाए जारखंड की संसत अनपूर्णा देवी ने एक श्टील कंपनी के रेजुलेशन प्रोफेसनल संजय गूपता को हटाने और उनके खिलाप जाच करने की मांग की है बाबाधा में परसीद पेड़ा मिठाय की गलोबल पहचान मिलेगी इसे जल्द ही जी आई टेग मिलेगा पलामू के हुसाइनाबाद थाना का ए एसाई चाहर रुपे रिस्वत लेते गिरफ्तार चटी जपीएसी के सफल उमिद्वारों को कोट ने नोटिस जारी किया है जारखंड स्वास्त मंतरी ने मैट्रीक में अन्ठानवे परतिशत अंक लाने वाले छात्र निकित निश्चल का किडिनी का सारा खर्च उठाएंगे निकित का अपरेशन रिम्स में चल रहा है जारखंड में 26 सितमर से शुरू होगा देश का पाला एंसूरेंस लोक अदालत जिसमें 500 से ज्यादा मामले निस्पादित होने की संभावनाए है पलामो उपायुक्त ने सथ परतिशत के सिसी लोन देने का निर्देश दिया है जारखंड डिजीपी एमबी राव ने बढ़ते साइबर अपराज पर अंकुस लगाने का भी निर्देश दिया है गिरी डी सदर अंचल का राजस्वक्रमचारी संजय साव 35 रुपे रुष्वत लेते गिरफ्तार किये गए है देवगर में लगतार वारिस होने से कई घर गिर चुके हैं तादे की देवगर के देवरी पूर परखंड के दोहा गाउं में 20 मिटी का मकान गिर चुका है रामगर थाना छेतर अंतरगत चोहारा से भारा एक ट्रक पलट गया जिसे ग्रामिनों ने लूट कर अपने घर ले गए अंतर राजिये चलने वाली बसों के खिलाप अभियान चलाया गया जिसमें तीन बस को जबत भी किया गया जामतारा के वरिष्ट समाज से भी जामतार नगर पंचायत पूर्व अध्यक्ष बिरेंद्र मंडल के द्वारा सैलुन संचालकों के बीच मास्क और सेनेटाजर का बितरन किया गया धन्यवाद आज के लिए बस इतना ही कल से आपको नियमित रूप से उसी तरह से वीडियो मिलते रहेंगे तो वीडियो को एक लाइक कर आपने दोस्तों के साथ सेर अवसे करें आपसे रिक्वेस्ट रहेगा आप अपनी फेस्बुक पर अवसे सेर करें साथी साथ वाट्स नियूज का बिस्तार हो सके थांक्यू जाहिन जय भारत